छात्राओं की तरफ से दाखिल की गई याचिका को खारिज करते हुए Karnataka हाईकोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा है कि हिजाब पहनना धर्म के हिसाब से अनिवार्य नहीं है। इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ है पश्चिम बंगाल इमाम एसोसिएशन के चेयरपर्सन मोहम्मद याह्या साहब। इमाम साहब, आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस फैसले को किस तरीके से देखते हैं आप।
देखिए, Karnataka हाईकोर्ट जिस तरीके से फैसला किया है, एक्चुअली एक कहावत है, कहावत नहीं है, लीगल टर्म्स है, रीजनेबल क्लासिफिकेशन होना चाहिए था, लेकिन हमारा नज़र में रीजनेबल क्लासिफिकेशन नहीं है। आप मान लीजिए हिजाब कोई स्कूल में पहन के जाते हैं तो उसका ऑब्जेक्शन है। अभी धूप का टाइम आने वाला है, अगर धूप के टाइम में कोई भी लड़की इसको पहन लेते हैं, क्या that is also illegal? Question is that. तो ये इसका क्वेश्चन था पर्टिकुलर वे ऑफ वेयरिंग, जो मेन मुद्दा है particular way of wearing, the man the language, इसके ऊपर कोर्ट चर्चा नहीं किया है, इन जनरलाइज किया है। नंबर 2, कोर्ट जिस तरह से देखा है आर्टिकल 25 के तरफ से देखा है, लेकिन आर्टिकल 14 को नहीं देखा है। आर्टिकल 14 को जांच करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये हमारा क्या कहते हैं, right to equality. Right to equality जब आते हैं तो मैं क्या पहनूं क्या नहीं पहनूं, ये तो मेरा भी राइट्स है। उस तरफ से
जहां तक पहनावे की बात है, इस्लाम क्या कहती है, यानी इस्लाम के हिसाब से हिजाब पहनना क्या अहम है?
अहम है, फर्ज है, हिजाब पहनना फर्ज है। हिजाब पहनना इसमें कोई शक नहीं है, कोई उलमा इसके बारे में धीमत नहीं किया है। हिजाब पहनना हर औरत के लिए फर्ज है, इसमें कोई शक नहीं है।
किस हिसाब से?
आप कुरान और हदीस किस पे जाइए, Karnataka High Court is not authorised to interpret Quran positively, he has right to interpret constitution.
जी।
वो कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर कुछ भी कर सकते, उसका हक है, हम उसको इज्जत करते हैं। लेकिन कुरान और हदीस का इंटरप्रेट करने का तो जाएगा कोर्ट नहीं है ना।
अच्छा,
वो अपना तरफ से क्या क्या है वो अपना अपना मर्जी है, लेकिन जरूर जो लड़की के बारे में ये राय हुआ है, जरूर लोग हायर कोर्ट में जाएंगे। अगर जरूरत होगा तो हम भी इसको शरीक होंगे इंशाअल्लाह ताला।
इसका कारण क्या है? क्या आप इस तरीके से देख रहे हैं? क्योंकि रही बात जिन्होंने याचिका दाखिल की थी उनकी फंडामेंटल राइट्स के बारे में आप क्या कहना चाहते
एग्जैक्टली मैं ये कह रहा हूँ, जो fundamental rights, right to equality, article 14, इसको वायलेट किया गया है।
हैं?
जो एडवोकेट्स इसको डिस्कशन किया है, जो जज इसको जजमेंट में लिया है, इसको आर्टिकल 25 के ऊपर उसका मुद्दा चला था, लेकिन आर्टिकल 14 को जजमेंट में नहीं लिया है।
ये सबसे बड़ा बात है। अब हम इंडिया में है, हर इंडियन नागरिक का ये राइट टू इक्वालिटी है, इसको तो हम इनकार नहीं कर सकते।
मुद्दा ये भी तो बनता है इमाम साहब कि अगर स्कूल है, उसके एक यूनिफॉर्म है, तो उसको मानना, ये चाहे वो छात्र हो या फिर छात्राएं हो, उनके लिए भी तो अहम होता है, है ना?
सब बात यह है, देखिए कुछ सेंटिमेंटल बात आ जाते हैं जब स्कूल का बात आते हैं। ऑल ओवर इंडिया में हम देखते हैं जब स्कूल का बात आते हैं सिर्फ हिजाब के ऊपर ही डिस्कशन चल रहा है। हिजाब छोड़ करके क्या कोई भी ड्रेस, रिलीजियस ड्रेस पहन के कोई नहीं जाते हैं? सिख का लड़का लड़की नहीं जाते हैं? हिंदू का जो टीचर है उसका शाखा बिंदी जो बंगाली में रहते हैं उसको पहन के नहीं जाते हैं। अब क्या कहेंगे? स्कूल में हम बंगाल में हैं, आप भी बंगाल के हैं, बंगाल में इतना हजारों स्कूल्स है, क्या उसमें सरस्वती पूजा नहीं होता है? कोई ऑब्जेक्ट क्या है आज तक? क्या आप इसको भी कहेंगे? सिर्फ मुद्दा हिजाब के ऊपर क्यों आता है? जब एक लड़की जो बड़े हो गया है उसका इज्जत आबरू को ढकना चाह रहे हैं, इसमें गलती क्या है? आप कहीं भी जाइए, पूरा इंडिया में कहीं भी जाइए, जब किसी का शादी हो जाता है लड़की का तो बाय डिफॉल्ट वो जैसे हम बंगाली में घूमटा कहते हैं वो लगा देते हैं, क्या उसमें भी गलती है? सब हिजाब के ऊपर क्यों आते हैं? क्या ये शब्द है, लफ्ज जो है ये इस्लामिक है?
क्या आप सवाल उठा रहे हैं 5 फरवरी को जो ऑर्डर बाकायदा Karnataka सरकार की तरफ से दिया गया था, क्या आप मानते हैं कि वो बिना सोच समझे ये ऑर्डर पारित किया गया?
कोर्ट के राय के बारे में मैं ऑब्जेक्ट नहीं कर सकते। कोर्ट का मैं कह रहा हूँ, हाँ, उसका बोल रहा हूँ, सरकार का जो फैसला था गलत था।
सरकार की तरफ से जो फैसला ऑर्डर किया गया,
कोर्ट का जो फैसला हम जरूर इज्जत करते हैं। कोर्ट जब दिया है कुछ ना कुछ सोचा है, पूरा वर्डिक्ट तो हमारे पास नहीं आया है, जस्ट मेन पॉइंट ही आया है, पूरा वर्डिक्ट नहीं आया। क्योंकि जो भी कुछ verdict होता है तो उसका रीजन देते हैं, पूरा डिटेल्स लिखा जाता है जो किस नजर से हम देख रहे हैं, क्यों इसको verdict दिया जाता है। पूरा verdict मेरे पास अभी तक आया नहीं, जो भी न्यूज में आया है जस्ट हेडलाइंस आया है। तो पूरा verdict देखने के बाद मालूम होगा जो जांच कुछ तरफ से दिया है। फिर भी मैं कह रहा हूं, कोई भी धर्म के बारे में इंटरप्रेट करने का जाएगा तो कोर्ट नहीं है, कोर्ट तो सबके बारे में इंटरप्रेट नहीं कर
लेकिन देखने वाली बात यह भी होती है कि जो अगर आप मान रहे हैं कि वो Karnataka सरकार की दी गई जो ऑर्डर है वो ठीक नहीं था, लेकिन उसको खारिज करने के लिए, उन्हें रद्द करने के लिए अभी तक कोई केस नहीं दाखिल किया गया है किसी भी कोर्ट में।
सकता। देखिए, वो अलग मामला था, Karnataka गवर्नमेंट का जो ऑर्डर था वो एक अलग मामला था, और कोर्ट में जो केस फाइल हुआ था कंप्लीट डिफरेंट था। हम अभी कोर्ट का फैसला आया है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। सरकार का फैसला क्या होता है? पॉलिटिकल फैसला होता है। जो जो सरकार जो पार्टी का रहते हैं उसका मुताबिक वो फैसला करते हैं, जिसमें उसका वोट का फायदा होता है, कुछ झमेला करते हैं उसमें कुछ वोट मिल जाएगा, ये सब फैसला होता है। सरकार का क्या कहते हैं उसका फैसला की कोई बात ही नहीं करना चाहिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। यानी इमाम साहब का मानना है कि अब रास्ता सुप्रीम कोर्ट की तरफ ही जा रहा है और अगर ज़रूरत पड़े तो वो भी इसमें साथ रहेंगे। कैमरा पर्सन किरणजीत दास के साथ कोलकाता से आज तक के लिए ऋतिक मंडल की रिपोर्ट। जो कभी बीजेपी के केंद्रीय मंत्री हुआ करते थे यानी बाबुल सुप्रियो, इस बार आने वाले बालीगंज उपचुनाव में तृणमूल के टिकट से चुनावी मैदान में उतरेंगे। लेकिन देखने वाली बात होती है कि कोलकाता के यानी पश्चिम बंगाल के जो इमाम एसोसिएशन है उसके पुरजोर विरोध कर रहे, वो नाखुश है बाबुल सुप्रियो को किस तरीके से तृणमूल ने कैंडिडेट बनाया। हम इमाम एसोसिएशन के जो चेयरपर्सन है मोहम्मद याह्या, उनके साथ हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं क्यों ऐतराज है बाबुल सुप्रियो की जो उनको टिकट दिया गया है तृणमूल की तरफ से, इसके खिलाफ।
देखिए, हमारा ऑब्जेक्शन सिर्फ बाबुल सुप्रियो के ऊपर है, हम कोई तृणमूल उम्मीदवार के ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं किया है। अब मान लीजिए जैसा आसानसोल एमपी इलेक्शन जो हो रहा है उसमें शत्रुघ्न सिन्हा उसका कैंडिडेट है, हम उसको जानते हैं, हम मुसलमान, हम जानते हैं जब बाबरी मस्जिद तोड़ा गया था उसमें शत्रुघ्न सिन्हा भी शामिल था, उसके बारे में हम ऑब्जेक्शन नहीं कर रहे हैं। पूरा बीजेपी इतना दिन तो जिंदा था या West Bengal में, वो टीएमसी एलुमिनी से ही जिंदा है। जितना टीएमसी का लीडर उसको सप्लाई किया गया है, बीजेपी खड़ा था, फिर उसको वापस कर लिया है बीजेपी या टीएमसी। हम किसी के बारे में ऑब्जेक्शन नहीं किया, सिर्फ हमारा ऑब्जेक्शन बाबुल सुप्रियो के बारे में, क्योंकि उसके हाथ में हमारा क्या कहते हैं लड़का का ब्लड लगा हुआ है, हमारा संतान का, हमारा भाई का ब्लड उसके हाथ में है। 2018 साल में जो हादसा हुआ था, जो जेनोसाइड हुआ था, उसमें सिबगतुल्लाह को मर्डर किया गया था, जो कि इमाम का लड़का था। तो जिसके बारे में ये
यानी आप आसानसोल राइट की बात कर रहे हैं।
एग्जैक्टली उस टाइम से उसके ऊपर अंजाम लगा हुआ है, जो उसके डायरेक्ट ये इन्वॉल्वमेंट बाबुल सुप्रियो है बोलकर अंजाम है, अभी भी है। कभी वो माफी मांगा है ऑन कैमरा? नहीं मांगा। वो बीजेपी करते थे कि क्या करते थे उसके बारे में हमारा कोई मतलब नहीं है। हजारों बीजेपी कार्यकर्ता ऑलरेडी टीएमसी में है, हम किसी के बारे में कोई बात नहीं किया, लेकिन उसके बारे में हमारा ऑब्जेक्शन है, रहेगा इंशाअल्लाह ताला जब तक उसको हटाया नहीं जाएगा।
अगर ये बात होती है यानी बाबुल सुप्रियो को आप जिस तरीके से बाकायदा इस तरीके से कह रहे हैं कि इमाम एसोसिएशन ने एक लेख जारी किया है कि बाबुल सुप्रियो को फिर से उनको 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 हटाया जाए, उनके जो उन्हें कैंडिडेट ना बनाकर तृणमूल फैसला ले, इसका प्रभाव बालीगंज के चुनाव में किस तरीके से सामने आएगा?
सब ऑलरेडी आप इसके देखा है, जब हम परसों प्रेस स्टेटमेंट जारी किया था, उसको हमारा स्टेटमेंट का इतना वायरल हुआ, आपको पता है, लगता है शायद सीएम तक पहुंचा है। फिरहाद हकीम कल फोन किया था बैठने के लिए, इंशाअल्लाह ताला आज हम सब बैठेंगे उसके साथ, डिस्कस करेंगे जरूर, रास्ता खुला है।
क्या लगता है सिर्फ ये जो वायरल हुआ है सिर्फ हमारा लोग इसको वायरल किया है? टीएमसी में किसी का हक नहीं है, किसी का ताकत नहीं है जो अगर कोई भी गलत फैसला लेते हैं उसके बारे में कहे। तो जो भी फैसला हुआ है, जो हमारा इतना वायरल किया है, उसमें टीएमसी लोग ज्यादा है। You can't believe, कल शाम तक मेरा फोन कंटिन्यू बजते रहा, फोन करके बताया सर अच्छा क्या है, हम तो बोल नहीं पाते है, हमारा बुक फाट रहा है, हम किसको कहेंगे, हमारा बोलने का हक नहीं, अगर हम बोलेंगे तो हमको निकाल दिया जाएगा। वो लोग कहाँ है? आप बताइए बाबुल सुप्रियो का क्या कंट्रीब्यूशन है टीएमसी में? वो बाबुल सुप्रियो के बारे में दीदी अभिषेक बंदोपाध्याय क्या क्या कहा था 2018 साल के बाद में, सब तो ऑन रिकॉर्ड है ही मार्केट में अभी भी। तो बाबुल सुप्रियो का क्या कंट्रीब्यूशन है उसमें जिसके लिए उसको उम्मीदवार मिला है? क्या टीएमसी के लीडर कम पड़ा है?
तो इस बार आपके समाज से किसको समर्थन दिया जाएगा? यानी आप कह रहे हैं कि आप बाबुल सुप्रियो को समर्थन नहीं देंगे, अगर इमाम एसोसिएशन ये कहती है तो इस बार किसको समर्थन दिया जाएगा इस अहम चुनाव में?
देखिए, बात यह है, एकदम क्लियर कहा है, हमारा टीएमसी के बारे में कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। टीएमसी के दूसरा उम्मीदवार के बारे में हमारा कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, सिर्फ ऑब्जेक्शन बाबुल सुप्रियो के बारे में। बाबुल सुप्रियो को छोड़ करके कुत्ता बिल्ली को खड़ा कर दो, देखा जाएगा क्या हो सकता। लेकिन हम बाबुल सुप्रियो को एक्सेप्ट नहीं कर सकते, नहीं करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
आप कह रहे हैं कि आज बातचीत की जरिया शुरू होगी, यानी फिरहाद हाकिम जो मंत्री है उन्होंने आपको बुलाया है, बात होगी, क्या बात रखेंगे आप उस बैठक?
एक ही बात, उसमें कोई दोबारा बात दूसरा बात नहीं है, एक ही बात है, बाबुल सुप्रियो को हटाया जाए, दूसरा कोई भी बात नहीं है। क्योंकि हम अकेला नहीं चाह रहे हैं। ये बालीगंज विधानसभा से कम से कम 200 कॉल आया है, ये मेरा नहीं है, क्योंकि मेरा साथ मैक्सिमम तो कार्यकर्ता रिलेशन रहते हैं, वो लोग फोन करते हैं। जो जो उधर का टीएमसी कार्यकर्ता है वो लोग कोई भी खुश नहीं है, not a single one. आप किसी को ऑफ the camera पूछिए, वो सीधा उगार देगा क्या है उसके अंदर, लेकिन सामने किसी का बोलने का ताकत नहीं है, बोल नहीं पा रहा है। क्या आपको लग रहा है जब पावर में था सीपीएम, साईबारी में हुआ था, पावर में था, लड़का को खून करके उसका ब्लड मग करके उसका मम्मी को खिलाया था। क्या हमारा संतान लड़का को मार करके सेम मर्डरर को आप हमारे सामने उम्मीदवार खड़ा करेंगे, हम उसको वोट दे सकते? हो सकता कोई कभी हो सकता, पावर है आप कर सकते, लेकिन इतना बड़ा गलत होगा जो सीपीएम गलती किया था, उसका नतीजा सामने है। हम चाहते हैं, फिरहाद हकीम को भी कह रहा हूं आपके तरफ से और दीदी को भी ये मैसेज दे रहा हूं, आप प्लीज सोचिए इसके बारे में। West Bengal का जनता आपको चाह रहा है, लेकिन ये बदमाश को नहीं चाह रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। दरअसल बालीगंज जो असेंबली सीट है वहां पर जो भूतपूर्व मंत्री, पंचायत मंत्री सुब्रतो मुखर्जी का वो सीट था, उनके गुजर जाने के बाद फिलहाल एक उपचुनाव होना है। हालांकि उस सीट से तृणमूल कांग्रेस आगे चल रहा है, लेकिन जब ये बात इस तरीके से अगर जो इमाम एसोसिएशन है वो अगर नाराज दिखते हैं तो ये चुनाव जरूर रोचक बन जाता है। कैमरा पर्सन किरणजीत दास के साथ कोलकाता से aajtak के लिए रिक्ति की रिपोर्ट।